नमस्कार, News4nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। बिहार विधानसभा चुनाव से ठीक पहले जीतन राम मांझी का दोबारा से घर वापसी यानी कि NDA में शामिल हो जाने को लेकर ऐसा माना जा रहा है कि नीतीश कुमार ने मौके पर चौका लगाया है और ये जेडीयू की प्लानिंग है। लेकिन दूसरी तरफ जीतन राम मांझी की एंट्री के साथ चिराग पासवान की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही हैं और इसके साथ चिराग पासवान अब पहले से भी ज्यादा तल्ख दिख रहे हैं। इसी बीच चिराग पासवान ने यह भी कह दिया कि 7 सितंबर यानी ऐसा दिन जिस दिन चिराग पासवान संसदीय बोर्ड की बैठक करेंगे और इसमें एक बड़ा फैसला लिया जा सकता है। और अब राजनीतिक जानकारी ये मान रहे हैं कि जीतन राम मांझी की एंट्री के बाद चिराग पासवान कोई ना कोई मास्टर स्ट्रोक लगा सकते हैं और एक बड़ा फैसला जीतन राम मांझी के एंट्री के खिलाफ भी लिया जा सकता है। जीतन राम मांझी की एंट्री के साथ साथ अब NDA के भीतर सबसे बड़ा सवाल ये उठने लगा है कि आखिर दलित की राजनीति करने वाला सबसे बड़ा राजनीतिक दल कौन है। लोक जनशक्ति पार्टी के रामविलास पासवान और उनके बेटे चिराग पासवान दलित के नेता के तौर पर जाने जाते रहे हैं, जिसके वोट बैंक का फायदा लोजपा के साथ साथ NDA को भी मिलता रहा है। लेकिन हम के शामिल होने से जीतन राम मांझी का दलित प्रेम भी शामिल हो गया है। सूत्रों की माने तो लोजपा हम के शामिल होने पर शुरू से ही नाराज थी। चिराग पासवान ने पिछले कई राजनीतिक उठापटक के बीच सीएम नीतीश कुमार से सवाल पूछे, जो सीएम नीतीश कुमार को रास नहीं आया। जदयू के कहने पर ही मांझी को NDA में शामिल करने की बात भी हुई। मांझी ने भी बयान देते हुए साफ कह दिया कि वो जदयू की सहयोगी है। ऐसे में लोजपा और हम एक साथ कैसे NDA में रहेंगे, इस पर भी सियासत खूब हो रही है। पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी की हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा की NDA में वापसी के बाद गठबंधन के एक और सहयोगी दल लोक जनशक्ति पार्टी में हलचलें तेज हो गई है। जीतन राम मांझी के दोबारा NDA में शामिल होने के बाद लोक जनशक्ति पार्टी काफी नाखुश है। इसका मुख्य कारण ये भी है कि NDA में लोक जनशक्ति पार्टी मुख्यतः दलित राजनीति करती। तो इन दिनों बिहार की राजनीति में खुद को सबसे बड़ा दलित चेहरा घोषित करने की होड़ लगी हुई है। एक तरफ जहां चिराग पासवान ये दम भरते आए कि वो दलित का सबसे बड़ा चेहरा NDA के अंदर है, तो जैसे ही जीतन राम मांझी की एंट्री की खबरें सामने आती हैं, चिराग पासवान की बेचैनी बढ़ जाती है। वो इसलिए भी क्योंकि अब जीतन राम मांझी को सबसे बड़ा दलित, दलित चेहरा माना जा रहा है और ऐसा भी माना जा रहा है कि जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष यानी कि सीएम नीतीश कुमार ने एक दलित कार्ड खेल दिया है। ये पॉलिटिक्स जो है वो बिल्कुल भी पलट दी है। अब ये सवाल है कि बिहार में दलित का सबसे बड़ा चेहरा कौन है।
बात किया जाए NDA की तो NDA में इस वक्त दलित का चेहरा कौन है, इसको लेकर सियासत खूब हो रही है। देखना दिलचस्प होगा कि 7 सितंबर को जो संसदीय बोर्ड की बैठक होने वाली है उसमें चिराग पासवान क्या कुछ फैसला ले सकते हैं, क्योंकि जब से जीतन राम Manjhi की एंट्री जेडीयू में हुई है, NDA में हुई है, तब से कहीं ना कहीं चिराग पासवान ने अपनी तलखी बढ़ा ली है और अब वो सीएम नीतीश कुमार से और भी खफा चल रहे हैं। ऐसे में चिराग पासवान के दिल और दिमाग में क्या चल रहा है, उनका अगला कदम, उनका अगला स्टेप क्या होगा, ये पूरे बिहार के लोग जानना चाहते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे News4nation। नमस्कार।